देवना मर्मोनी समझन बाईबक्त सिंग द्वारा जून दस केमके तु मारो आत्मा शेवलने सौप्षे नहीं अने तरा भक्तने कबर मा जवादेशे नहीं गिश्यास्त्र सोड अने दस प्रभुईस्टु ख्रिस्ते कदी पाप करियुना हतु तेनु जीवन संपूर्ण पवित्र हतु ते पोते पवित्र आत्मा थी जन्मे हतो त्याने पताना शत्रू अने पड़कार भेंक्यो तमारा मानो कौन मारा पर पाप साबित करेशे योहान आठ अने छेंतालिस कोई आ पड़कार जिरी शक्यू नही तेना लोई ये आपरने अनन्त जीवन ने माटे खरी द्यां छे अने तेना मा कहीं कोवाण मालूम पड़ियू नही अपणा प्रभुना शरीर मा कोई कोवाण नह थो अने तेज शरीर मा ते पाछो उठ्यो जे मारू माउस खाई छे औने मारू लोई पीए छे त्याने अनंद जीवन छे आपने विश्वास्थी आ सत्य così काराणके त्याना रक्ति आपन ने शुद्द करवामा अने अनंद कारड़ा जीवन दी भर्भामा आवे छे अने त्यारेज आपने त्यानी हाजरीनो सुखानू भव करी शक्या छे जर्देवनों आत्मा आपणामा वासो करतो होई त्यारे आ नावा जीवन मा आपणा प्राण, आत्मा अने शरीर मा सप्रमाल काम थतु रह शे त्यारे तो आपणे तेनी वाणी संबडिये शे आ मार्क छे तेना पर चालो मरा दिक्रा कारजी राख सावद रे, मरा दिक्रा मरी पास आओ हूं तने कई बताओ, हूं तने कई शिखवाडू केटलिक वखत आपणे घड निद्रामा होई ये अने अचानव कुठी जेए अने आपणे साध संबडाई हूं पोते घड निद्रामा होई अने कोई मने नाम देने बोलावतू होई तेम मैं स्पष्ट सांबड़ू पहला तो मने ते एक स्वपन के कल्पना लागी प्रहूं जयारे फरी सुई गयो, फरी मैं वाणी सांबड़ी अने हूं उठी गयो केटलीकवार आवू त्रोन वखत बनी शके अने पच्छी वाणी संबड़ाई मरदिकरा उठ मुतारी साथे वाद करवा मागोजू केवो हक आपणी जरुयात प्रमाणे देवनू वचन प्राप्त करवानू केवो मान अने केवो लावो आमेन